निर्भया के दोषियों को फांसी देने की सुगबुगाहट तेज हो गई है। तिहाड़ जेल प्रशासन जल्लाद की खोज में जुटा हुआ है। इसी बीच फांसी को लेकर कई तरह की खबरें आ रही हैं। फांसी से पहले फांसी घर में इशारों में बात क्यों की जाती है, इसी सवाल का जवाब हम आपको अपनी इस खबर में देने जा रहे हैं। इस बारे में जल्लाद पवन ने बताया कि फांसी देते समय चार से पांच सिपाही होते हैं। वो कैदी को फांसी के तख्ते पर खड़ा करते हैं। वो कुछ भी बोलते नहीं, केवल इशारों से काम होता है। इसके लिए एक दिन पहले हम सबकी जेल अधीक्षक के साथ एक मीटिंग होती है। इसके अलावा फांसी घर में जेल अधीक्षक, डिप्टी जेलर और डॉक्टर भी वहां मौजूद रहते हैं। इशारों में बात करने की वजह बताते हुए जल्लाद पवन ने कहा कि इसकी वजह है कि कैदी कहीं डिस्टर्ब न हो जाए या फिर वो कोई ड्रामा न कर दे, इसलिए सभी को सब कुछ पता होता है, लेकिन कोई भी कुछ बोलता नहीं है। गौरतलब है कि तिहाड़ जेल प्रशासन ने जल्लाद की खोज के लिए उत्तर प्रदेश के जेल प्रशासन को चिट्ठी लिखी है। नौ दिसंबर को तिहाड़ जेल प्रशासन की तरफ से चिट्ठी लिखी गई थी, जिसमें यूपी जेल प्रशासन से जल्लादों के बारे में ब्यौरा मांगा गया। तिहाड़ जेल प्रशासन ने जल्लादों को जल्द से जल्द देने की बात भी इस चिट्ठी में कही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.